करूँ, उनके पास भी बड़े कटु अनुभव हैं उत्तर प्रदेश में। कई राज्यों से, कई जिलों से वीरेंद्र जी के पास फ़ोन आते हैं, जो लोग सिर्फ़ एक ही बात की दरख्वास्त इनसे करते हैं कि किसी तरह उनको एडमिट करा दीजिए। वीरेंद्र जी, क्या आपका अनुभव है? दूसरा, अब जो सैंपल कलेक्शन है वो घर पे नहीं हो सकेगा, अब आपको एक पर्टिकुलर टाइम जाके जाँच केंद्रों पे लाइन लगनी पड़ेगी। क्या हालात इस वक्त कोरोना को लेकर उत्तर प्रदेश, लखनऊ या दूसरे बड़े शहरों में?
देखिए, करीब डेढ़ लाख के ऊपर जो आंकड़ा है, एक लाख अट्ठावन हज़ार का उत्तर प्रदेश में बताया जा रहा है कोरोना के केस हैं, उसमें से एक लाख से ज़्यादा ठीक हो चुके हैं। आज अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो चार हज़ार एक सौ छियासी केस आए हैं और लखनऊ में पाँच सौ पंचानबे, कानपुर में चार सौ उनतीस। ये बात ज़रूर है, एक चर्चा आई है कि अब होम जो लोग घर पे हैं उनकी जांच आइसोलेशन में है, उनकी जांच नहीं होगी, लेकिन अभी इसको लेकर असमंजस है। प्रशासन इस बात से इनकार कर रहा है, वो कह रहा है कि जहां जरूरत पड़ेगी जांच कराएंगे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन ये सिलसिला पिछले छः महीने आठ महीने से चल रहा है और रोज़ इस पर चर्चा होती है। और बाजार शनिवार रविवार को बंद हो रहा है, इसको लेकर भी तमाम सारे लोगों की नाराज़गी है कि जब लोग छुट्टी पर होते हैं, जब बाजार में व्यापार पे सबसे ज़्यादा असर पड़ता है शनिवार रविवार को, उस दिन व्यापार बंद हो जा रहा है।
हम्म।
विधानसभा 20 तारीख से चलने वाली है, आज वहां जांच हुई है, 20 लोग पॉजिटिव निकले हैं। उत्तर प्रदेश के मंत्री युवा कल्याण के होमगार्ड के चेतन चौहान जी नहीं रहे, दूसरे मंत्री हैं, उनकी मौत हो गई। विधायकों विधायकों की कोई सुनने वाला नहीं है, ये भटकते रहे, सिफारिश लगाते रहे, हमारा मरीज ले लो।
ये यूपी के विधायकों की बात आप कर रहे हो?
हाँ, यूपी के विधायक हैं तमाम जो लखनऊ में आते हैं और जाते हैं, घूमते हैं, उनके रिश्तेदारों के लिए भी बेड और एम्बुलेंस और हॉस्पिटल की व्यवस्था आसान नहीं है। देखिए, उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य में कोई भी सिस्टम इतना इफेक्टिव नहीं है, ना कोई सरकार कि वो जादू की छड़ी से अस्पताल में बेड तैयार कर दे और वहाँ पर वेंटिलेटर लगा दे और सब में ऑक्सीजन मुहैया करा दे। ये सच्चाई है इस प्रदेश की। अब इस सेहत को बचाना आपके हाथ में है, अपने हाथ में है कि हम आप कैसे बच सकते हैं, क्योंकि जागरूकता ही बचाव है कहा गया, लेकिन मास्क के लिए कहा गया मास्क पहनिए, आप दो गज की दूरी रखिए, तमाम सारे उपचार बताए जा रहे हैं। अब कुछ लोग इतना काढ़ा पी ले रहे हैं कि वो उल्टा अस्पताल पहुंच जा रहे हैं बिना कोरोना हुए। तो अत्यधिक प्रिकॉशन और दवाई भी नुकसान कर रही है। फालतू की दवाएं आप लेंगे तो नुकसान होगा।
हम्म।
लेकिन इतना जरूर है ब्रजेश जी कि पैसा कभी भी कमाया जा सकता है, लेकिन सेहत एक बार चली गई तो दोबारा लौटकर नहीं आएगी। ये बात लोगों को ध्यान में रखना होगा। तो हमारे यहाँ कहा जाता है कि समय, सेहत और संबंध, इन तीजों, इन तीनों चीजों की कोई कीमत नहीं होती, पर ये जब हमसे छूट जाते हैं तब इनकी असली कीमत समझ में आती है। तो इसलिए इन सब बातों पर बड़ा गौर करने की जरूरत है, क्योंकि यूपी जैसे राज्य में जहाँ सबको ना इलाज मिल सकता है, ना सबके लिए अस्पताल में व्यवस्था है। मैंने पहले भी कहा, फिर बताता हूं, जब अस्पताल में पैरासीटामॉल की गोली सबको नहीं मिल पाती आम दिनों में बुखार की, तब आप ये बताइए कोरोना का इलाज कैसे मिल पाएगा? जब कुत्ता काट ले दो दो महीना इंजेक्शन नहीं रहता अस्पतालों में, तो कहां से सबको कोरोना का इलाज मिल पाएगा?
हम्म।
तमाम सारे समस्याएं, बीमारियां हैं। जब नर्सिंग होमों में लोगों का खून चूस लिया जाता हो प्राइवेट में, मरने के बाद भी वेंटिलेटर पर कई कई दिन रखा जाता हो, बिल वसूला जाता हो, जिस प्रदेश में भीड़ ही भीड़ है उस प्रदेश में कोई सिस्टम, बिजली पर्याप्त नहीं हो सकती, पानी पर्याप्त नहीं हो सकता, स्वास्थ्य व्यवस्था पर्याप्त नहीं हो सकती।
पर आप ये बताओ, ये आठ महीने से फिर ये चल क्या रहा था, ये रोज मीटिंग रोज मीटिंग? राजपूत जी ठीक तो कह रहे हैं कि इतनी मीटिंग की आपने, अंत में परिणाम क्या है? जब वाकई में पैंडेमिक आया और उसके दुष्परिणाम आए, तब तो सारी व्यवस्थाओं की पोल पट्टी खुल गई ना।
देखिए, परिणाम तो सबके सामने, तो सरकार ने कोई कोशिश करनी नहीं छोड़ी, कोई सरकार हो, हम उसको कोसने के बजाय व्यवस्था को देखना पड़ेगा। सरकार के कुछ फैसले सही और कुछ गलत हो सकते हैं, राजनीतिक दल उनका विरोध करें, उनके पक्ष में बोलें, वो अलग बात है। लेकिन ब्रजेश जी, कौन नहीं जानता कि उत्तर प्रदेश की हालत खस्ता है। हमको बीमारू राज्य कहा जाता था, तो यूपी में कौन सा चमत्कार हो जाएगा पांच साल दस साल में?
हम्म।
या कितने एम्स खुल गए, कितने मेडिकल कॉलेज खुल गए, कितने वेंटिलेटर बढ़ा दिए गए, जांच करा रहे हैं, जब बच सके बच जाए। ट्रामा सेंटर में आप जाइए आम दिनों में तो एक मरीज घुसा तब तक पचास और टूट फूट के आ गए, भरा पड़ा है, स्ट्रेचर तक नहीं, जमीन पे लटा देना पड़ता था। तो जब जगह नहीं, इस देश में भीड़ है हर चीज में मौत के लिए लाइन लगाएं।
जी,
भैंसा कुंड पर चले जाओ, लाश रखी रहा था पहले, चबूतरा पर सौ ठी जल रही है, डेढ़ सौ बाहर रखी है, हर जगह भीड़ है। इतना आसान है इस देश में किसी व्यवस्था को लागू कर पाना?
जी।
लेकिन चलिए,
यही बात मैं राजपूत जी को समझा रहा हूँ, कहाँ समझ रहे हैं?
ब्रजेश जी, कहा गया है कि कम खाने से सेहत अच्छी होती है और कम बोलने से सीरत। लेकिन हमारी लोगों की मजबूरी है, कुछ ना कुछ बोलने पड़ेगा।
ये शेर आप क्या राजपूत जी के लिए पढ़ रहे हैं?
जनता। <laughs> अब ये जनता अंदाज़ा लगाए, लेकिन इतना ज़रूर है कि राजपूत जी भी देसी आदमी हैं।
हम्म हम्म
उनको पता है कि माँ के हाथों से बने खाने से सेहत का राज है और जो लोग बाज़ार की खाते हैं उनकी सेहत की क्या हाल है। तो जो घर पे खाना खाते हैं, शुद्ध खाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, वो ज़्यादा फिट रहेंगे।
हम्म जी करेक्ट है।
तो कुल मिला के इतना है। आज आप कहते हैं ना निकलो, कोरोना फैला है। अच्छा सब्ज़ी कहाँ से आएगी? पैसा नहीं कमाएँगे तो बाल बच्चों की स्कूल की फ़ीस कैसे दी जाएगी? फ़ीस तो पूरी ले रहे हैं ना, बिजली बिल तो पूरा ले रहे हैं ना, तो क्या करें, कटवा के अंधेरे में बैठ जाए आदमी?
हम्म।
सब्ज़ी भाजी रोटी चावल कहाँ से खाएगा? काम तो करना पड़ेगा ना, और काम करो तो बाहर निकलो। तमाम सारी बातें हैं, सुनिए।
जी। हम्म
तूफ़ान के हालात हैं, ना किसी सफ़र में रहो, और पंछियों से गुजारिश है कि अपने सजर में रहो। ईद के चाँद हो तुम अपने घर वालों के लिए, और ये उनकी खुशकिस्मती है कि उनकी नज़र में रहो। और माना बंजारों की तरह घूमे हो डगर डगर, वक्त का तकाजा है मगर अपने ही शहर में रहो। और तुमने खाक छानी है हर गली चौबारे की, थोड़े दिन की बात और है, बस अपने घर में रहो।
हम्म। यही बात मैं राजपूत जी से कह रहा हूँ कि घर में रहा करो। एक छोटा सा ब्रेक बहनों भाइयों, बस ब्रेक में कुछ सेकंड्स के लिए रुकेंगे, फ़ौरन लौटते हैं और बड़ी दिलचस्प डिबेट है आज की। डॉक्टर मनोज मिश्रा ब्रेक के बाद इस डिबेट में अपना पक्ष रखेंगे। एक छोटा सा ब्रेक।